हेलो गाइस, तो आज हम बात करने वाले हैं कि Dextrose injection का उपयोग dialysis में क्यों किया जाता है और किन पेशेंटों के लिए यह ज़रूरी होता है Dextrose injection का लगाना। ये क्या होता है, Dextrose injection का उपयोग कम शुगर वाले या लो शुगर वाले पेशेंटों में किया जाता है, जिसमें हाइपोग्लाइसीमिया की प्रॉब्लम होती है, उन उन स्थिति में इस इंजेक्शन का उपयोग होता है। अक्सर यह क्या होता है, इंसुलिन का उपयोग करने के कारण यह भोजन में पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन नहीं बन पाती है, उस कंडीशन सबसे ज़्यादा देखी जाती है, क्योंकि इन इन पेशेंट में ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा के कम मात्रा होती है, जिसके कारण ब्लड में तेज़ी से क्या होता है, ग्लूकोज की मात्रा बढ़ नहीं पाती है, ग्लूकोज और कार्बोहाइड्रेट भरपूर मात्रा में नहीं मिल पाते हैं।
ये प्रॉब्लम
इस कंडीशन में क्या होता है, इन पेशेंट में शुगर की कमी होती है। इस कंडीशन में हमें क्या होता है, शुगर इंजेक्शन या जो ग्लूकोज या Dextrose injection देने की ज़रूरत पड़ती है। इसमें क्या होता है, इस ट्रीटमेंट से क्या होता है, हमारे जो पेशेंट होता है जिसमें ग्लू शुगर की कमी होती है, उस पेशेंट को इस इंजेक्शन देने से और जो पेशेंट हाइपोग्लाइसीमिया जाने से बचा बचा सकते हैं। यह इंजेक्शन अलग-अलग लेवल के आते हैं, अलग-अलग परसेंटेज में आते हैं, ये 25% भी आता है, ये 50% भी आता है, ये अलग-अलग परसेंटेज में यह इंजेक्शन आते हैं। और आप इसको हम आईवी के द्वारा भी दे सकते हैं और डायरेक्ट इंजेक्शन भी अपन उसको दे सकते हैं डायलिसिस मशीन के थ्रू से। और इस इंजेक्शन के आपको साइड इफ़ेक्ट भी हम बताने वाले हैं कि कौन-कौन से इस इंजेक्शन के साइड इफ़ेक्ट होते हैं। इस इंजेक्शन के क्या होता है, रेडनेस होती है, स्वेलिंग आना होता है, स्किन ड्राई होना होता है, इस, इसमें रेडनेस सबसे ज़्यादा होती है, इसमें वॉमिटिंग भी आ सकती है और इसमें क्या होता है, थोड़ा पसीना आना है, चेस्ट पेन की प्रॉब्लम हो सकती है। यह ये इंजेक्शन लेने से पहले आप डॉक्टर के प्रिकॉशन में ही इंजेक्शन का उपयोग करना चाहिए। और आपकी और जानकारी।
ये आपको मेरे हाथ में एक डेक्सट्रोज का इंजेक्शन दिखाई दे रहा है, जो कि 50% इंजेक्शन है डेक्सट्रोज का, जो 25 ml का आता है। इसमें क्या है, इसका एम आर पी सोलह रुपये होता है। ये सोलह रुपये का इंजेक्शन मिल जाता है। इस इंजेक्शन को हम क्या होता है, जो डायलिसिस पेशेंट में क्या होता है, जो फिल्टर, फिल्टर होकर ब्लड आपके बॉडी के अंदर एंटर करता है, उसमें क्या होता है, इस इंजेक्शन को हम सीरिंज में लोड करके इस इंजेक्शन को हम जो फिल्ट्रेट ब्लड होता है उस पोर्ट के द्वारा हम इस इंजेक्शन को पेशेंट को दे सकते हैं, जिससे क्या करता है, फिल्ट्रेट ब्लड में इसको इंजेक्शन को दिया जाता है, जिससे कि इसमें फिल्टर में ना जाकर ये इंजेक्शन अगर फिल्टर में जाएगा तो ये पूरी तरह से क्या होता है, फिल्टर हो जाएगा और कम मात्रा में इसमें इफेक्ट करेगा।